नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है आपके अपने एजुकेशनल चैनल में। आज मैं आपके सामने कुछ पेडागॉजी से संबंधित प्रश्न लेके आया हूँ जो आपके PRT पार्ट फर्स्ट के लिए और TGT PGT पार्ट फर्स्ट के लिए इम्पोर्टेंट है। यानी कि जो शिक्षण के प्रश्न आते हैं, ठीक है, टीचिंग से संबंधित प्रश्न आते हैं, वो इस तरह से आते हैं। तो पहला प्रश्न देखिए, सीखना किसी स्थिति के प्रति को दर्शाता है, किसके प्रति को दर्शाएगा? अभिक्रिया, सक्रिय प्रतिक्रिया, प्रक्रिया या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे ये दर्शाता है दोस्तों सक्रिय प्रतिक्रिया को, तो हमारा सही उत्तर हो जाएगा बी। क्योंकि आप तभी कोई चीज़ सीखेंगे जब बच्चा, हम कहते हैं ना कि थॉर्नडाइक का जो रूल आपने पढ़ा होगा, ठीक है, उसमें सबसे पहले बच्चे को तत्पर बनाना होता है, ठीक है, रेडी करना होता है सीखने के लिए। तो यहाँ पर जो होगा सक्रिय प्रतिक्रिया सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, अधिगम के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है, कह रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि व्यक्ति के सर्वांगीण विकास में सहायक, बिल्कुल, ज्ञान के व्यवहारिक प्रयोग में सहायक, जी हाँ, विषय को रटकर याद करने में सहायक। तो रटकर याद करना तो अपने आप में ही गलत है, तो हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा क्योंकि नहीं पूछा गया है, तो सी हमारा सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। और व्यक्ति के व्यवहार में परिवर्तन भी होता है अधिगम से, ठीक है, मेनली अधिगम की डेफिनेशन ही यही है, तो हमारा उत्तर हो गया सी, ठीक है। तो कुछ इस तरह के प्रश्न भी इसमें पूछे जाते हैं जहाँ पर आपको जल्दीबाजी नहीं करनी है, जहाँ पर नहीं लिखा है वो अच्छे से देखना है और सही उत्तर मिल जाता है आपका, सीधे लिख के आगे बढ़िए, क्योंकि क्वेश्चंस बहुत होंगे और आपको अन्य क्वेश्चंस में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अगला प्रश्न है, भाषाई योग्यता के अंतर्गत आते हैं, मौखिक अभिव्यक्ति भी आएगी, ठीक है, जब आप किसी भाषा की बात कर रहे हैं उसमें मौखिक अभिव्यक्ति होती है, सांकेतिक अभिव्यक्ति भी होती है, ठीक है, और लिखित अभिव्यक्ति भी होती है। तो हमारा सही उत्तर हो जाएगा उपरोक्त सभी। और एक बात कहना चाहूँगा फ्रेंड्स, अब आपका जो आप लोग PRT के लिए बोल रहे थे वो तैयारी भी आपकी एक तरह से शुरू हो चुकी है। पहले भी बहुत से वीडियोज़ हैं, अच्छे से देखिएगा उन्हें। और पार्ट फर्स्ट की जो भी तैयारी कर रहे हैं, चाहे आपने TGT का भरा है, PGT का भरा है, तो उसमें भी ये क्वेश्चंस आते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। चॉम्स्की के अनुसार भाषा सीखने के क्रम में चलती रहती है, तो किस क्रम में चलती है? वैज्ञानिक, सामाजिक, वाचिक तंत्र या व्यवहारिक। तो यहाँ पर अगर चॉम्स्की की बात करें तो उन्होंने कहा कि जो भाषा सीखने के क्रम में वैज्ञानिक जो है विधि उसमें रूप में चलती है। तो हमारा सही उत्तर हो जाएगा पहला, वैज्ञानिक। अगला प्रश्न है, आत्मसातीकरण और समायोजन के माध्यम से बच्चा कई रूपरेखाओं का निर्माण आ, करता है, ठीक है, यह विचार है। तो आपको पता होगा कि जो आत्मा आत्मा आत्मसातीकरण और समायोजन, ठीक है, एसिमिलेशन और एकोमोडेशन की जो थ्योरी दी थी वो किसने दी थी? पियाजे ने। जी हाँ, इस बारे में मैंने आपको CTET का जो प्लेलिस्ट है उसमें भी बहुत से वीडियोज़ हैं, तो उनको भी आप देखिएगा, तो आपको पियाजे की थ्योरी वहाँ पे भी मिल जाएगी। तो सही उत्तर है आपका सी।
अगला प्रश्न है, बाल्यावस्था में किसी वस्तु तक पहुंचने, उसे पहचानने, बिना किसी सहारे के खड़े होना आदि किस प्रकार का अधिगम कहलाता है? ठीक है, तो ये किस प्रकार का अधिगम कहलाएगा? अगर बच्चा किसी वस्तु तक पहुंचने के लिए और बिना किसी सहारे के जब वो खड़े हो जाता है तो उसे कहा जाएगा आपका क्रियात्मक अधिगम। ठीक है, जब बच्चा क्रिया कर रहा होता है ना, तो इसलिए इसमें क्रियात्मक अधिगम इसको कहा जाएगा। अगला प्रश्न है, बच्चा अपनी भाषा के दौरान दो प्रकार की बोली बोलता है, यह कथन किसका है? ठीक है, तो बच्चा दो प्रकार की बोली बोलता है, यह कथन है वाइगोत्स्की का। इन्होंने सामाजिक अधिगम का सिद्धांत भी दिया था। आप लोगों को ये पता ही होगा कि बच्चा जो है जो भी चीज़ें सीखता है वो समाज में रहकर ही सीखता है। इनसे संबंधित बहुत से प्रश्न आते हैं। अगला प्रश्न है, बच्चे में संज्ञानात्मक विकास होता है, यानी कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट होता है, कन्वर्ट ऑपरेशन, पूर्व ऑपरेशनल, फॉर्मल ऑपरेशनल है सभी के द्वारा। तो अगर संज्ञानात्मक विकास की बात करें तो ये दिया था पियाजे ने, ठीक है, कॉग्निटिव थ्योरी ऑफ डेवलपमेंट उन्होंने दी थी और उसमें उनके कॉन्क्रीट हो गए, कन्वर्ट गलत छपा है, concrete operational, pre operational and formal operation, तो इन सभी के द्वारा जो है बच्चे का जो संज्ञानात्मक विकास होता है। ठीक है, फर्स्ट स्टेज थी उनकी सेंसरी मोटर स्टेज, ठीक है, उसमें जो है बच्चा तो पहले पहले चीज़ों को समझना ही शुरू करता है। ठीक है, तो उसके बाद की जो प्रोसेस आती हैं इन सभी में उसका संज्ञानात्मक विकास होता है। अगला है, भाषा अर्जन है सहायास प्रक्रिया, अनायास प्रक्रिया या दोनों, ठीक है, या कोई नहीं। तो भाषा अर्जन की अगर बात करें, आप कोई भाषा सीखना चाह रहे हैं तो उसमें आपको क्या होगा, एक सहायास प्रक्रिया होगी, आपको उसमें जो अपना एफर्ट देना होगा, ठीक है, तभी आप अर्जित करना जब चाहेंगे तो सही उत्तर हो जाएगा ए, इसका सही उत्तर होगा, अनायास नहीं होगा, अपने आप ही भाषा अर्जन नहीं होगा। तो A is the right answer. अगला प्रश्न है, भाषा सीखने के क्रम में, ठीक है, बड़ा बड़ी सी की मात्रा होगी, यहाँ पर गलत छपा है, बालक के अंतर्गत सर्वप्रथम किस अभिव्यक्ति का विकास होता है? तो अगर आपने भी बच्चों को ऑब्जर्व किया होगा तो आप इजीली इसको बता सकते हैं कि मौखिक विकास उनका पहले होता है। ठीक है, धीरे धीरे बच्चा जो है तुतलाना, बोलना, बबलिंग करता है, ठीक है, तो वो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा बी। अगला प्रश्न है, भाषा अर्जन में विद्यार्थी नहीं करता, ठीक है, अगर भाषा अर्जित कर रहा है बच्चा तो अभ्यास वो करेगा, ठीक है, शब्दों की पुनरावृत्ति भी वो करता है, अनुकरण भी करता है, अनुकरण से बहुत जल्दी बच्चा सीखता है, लेकिन व्याकरण के नियमों का निर्माण वो नहीं करता है भाषा अर्जन में। आप लोगों को पता ही है कि अगर हम पुराने ज़माने की बात करें कि कई लोग अंग्रेज़ों के समय में क्या था, उन्होंने सुन सुन के ही उनकी इंग्लिश अच्छी हो गई थी, वो बोल लेते थे, लेकिन वो लिखना नहीं जानते थे, ठीक है, तो व्याकरण के नियम या व्याकरण इसमें नहीं आएगा, तो सही उत्तर हो जाएगा हमारा डी।
ऐसे अगला प्रश्न है, भाषा अर्जन को प्रभावित करता है। तो भाषा अर्जन को दैनिक जीवन का अनुभव भी प्रभावित करेगा, समाज के साथ संपर्क भी और इच्छा शक्ति भी आपकी। तो सही उत्तर हो जाएगा आपका उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, भाषा का अस्तित्व एवं विकास समाज के बाहर नहीं हो सकता, यह कथन किसका है? ठीक है, तो इस तरह के प्रश्न भी आते हैं कि किसने ये कहा था या किसका कथन है, तो सही उत्तर आपका यहाँ पे और रेनिस का सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, पचास हजार शब्द बालक किस आयु सीमा में सीखता है? ठीक है, तो ये आ, कम से कम कभी हज़ार शब्द या इस तरह का क्वेश्चन भी इसमें पूछा जाता है। तो इसका सही उत्तर है सी, नौ से ग्यारह वर्ष का। अगला प्रश्न है, अन्य विषयों की कक्षाएं भी भाषा अधिगम में सहायता करती हैं क्योंकि, ठीक है, इस तरह के प्रश्न बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं तो आपको इसको आंसर पता होना चाहिए। पहला देखते हैं, सभी शिक्षक एक से अधिक भाषा जानते हैं? नहीं। अन्य विषयों की पाठ्य पुस्तकें भाषा शिक्षक के उद्देश्यों को ध्यान में रखती हैं, आ, ये कुछ हद तक लग रहा है, लेकिन हमें मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर चुनना होता है। अन्य विषयों को पढ़ने पर वैविध्यपूर्ण भाषा प्रयोग या भाषा प्रयोग के अनेक अवसर उपलब्ध होते हैं। तो देखिए मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर यही लग रहा है अगर हम इसको देखें, ठीक है, क्योंकि इसका उत्तर हमेशा यही होगा, आप कंफ्यूज मत कीजिएगा, क्योंकि अन्य भाषाएं पढ़ने का एक ये फ़ायदा है कि आप क्या हैं कि वैविध्यपूर्ण भाषा प्रयोग के अनेक अवसर मिल सकते हैं आपको, ठीक है। अन्य विषयों के साथ शिक्षक विषय के साथ भाषा भी सिखाते हैं, तो ये उत्तर सही नहीं है, तो उत्तर मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर इसमें है सी। ये एक CTET का प्रश्न मैं आपके सामने लेकर आया हूँ, लेकिन दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार आया गया है, ठीक है, कि पियाजे के अनुसार भाषा अन्य संज्ञानात्मक तंत्रों की भांति परिवेश के साथ के माध्यम से ही विकसित होती है। तो ये होती है परिवेश के साथ जो है हमेशा अंतःक्रिया होती है, ठीक है। इसमें आनुवंशिक गुण और जो परिवेश है उसका गुणात्मक रूप होता है। हमेशा कभी भी ये प्रश्न आए तो हमेशा अंतःक्रिया, गुणात्मक, इसी ऑप्शन को आप सही करेंगे और ये प्रश्न जरूर आएगा एक नंबर का। अगला प्रश्न है, अन्य वाक्य या अन्य वाक्य की संकल्पना का संबंध किससे है? ठीक है, तो ये सही उत्तर है इसका पियाजे। अगला प्रश्न है, पावलोव के प्रयोग में कौन सा कारक सबसे महत्वपूर्ण है? उद्दीपन, आंकड़ा, अवधारणा या संकल्पना? तो इसका सही उत्तर है ए, उद्दीपन। इसको आपको पता ही है कि उन्होंने क्या किया था, एक कुत्ते पर प्रयोग किया था, ठीक है, और फिर आप ये प्रयोग आप लोगों ने पता ही होगा आप लोगों को, ठीक है, मैंने CTET के वीडियोस में भी डिस्कस किया है। तो उन्होंने एक फिक्स टाइम बनाया था, ठीक है, घंटी बजाते थे और तब उसको जो है हड्डी दी जाती थी, तो तो उसकी लार टपकती थी फिर उस समय, ठीक है। लेकिन ऐसा हुआ कि एक बार घंटी बजाई गई और उसकी लार स्वतः टपकने लगी, तो ये होता है एक इंस्टिंक्ट जो है पहली चीज़ है, उस फिर उसकी उसकी कंडीशनिंग हो गई उसमें, ठीक है, तभी उसे क्लासिकल कंडीशनिंग कहा गया था उनके लोगों को।
अगला प्रश्न है विचारात्मक अधिगम के अंतर्गत, विचारात्मक जो अधिगम है उसके अंतर्गत आप क्रियात्मक कौशलों को अर्जित करते हैं या चित्रों, शब्दों इत्यादि के माध्यम से सीखते हैं, या विभिन्न परिस्थितियों के साथ सामंजस्य स्थापित करना सीखते हैं, या बौद्धिक क्षमताओं का प्रयोग करते हैं। तो विचारात्मक अधिगम कहाँ से है, रिलेटेड है आपके माइंड से, ठीक है। तो इसमें क्रियात्मक कौशल अर्जित करने की बात नहीं होगी, ठीक है। चित्रों, शब्दों आदि से भी आप नहीं सीखेंगे, विचार करना है, सोचना है, ठीक है। विभिन्न परिस्थितियों के साथ सामंजस्य करना स्थापित करना भी सही नहीं है। तो बौद्धिक क्षमताओं का आप प्रयोग करना सीखते हैं, ठीक है, जब विचारात्मक अधिगम की हम बात करेंगे। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके टीचिंग एग्जाम में पूछे जाते हैं इस तरह से। तो APS में भी ये पूछे जाएंगे, ठीक है। KVS की भी आप तैयारी करें तो वहाँ पर भी पेडागॉजी ट्वेंटी मार्क्स की आती है, तो आपके लिए बेहतरीन अवसर है। अभी अच्छे से तैयारी कीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और इस तरह के वीडियोज़ मैं आपके सामने आगे भी लाता करूँगा, क्योंकि ये एक मेन टॉपिक है आपका जनरल अवेयरनेस का जो पेपर होता है उसमें भी पेडागॉजी बहुत महत्वपूर्ण रोल निभाती है। चाहे आप CTET की बात करते हैं, TET की बात करते हैं या कोई भी अन्य टीचिंग एग्जाम की बात करते हैं, तो आजकल पेडागॉजी पे बहुत ज़्यादा फोकस किया जा रहा है, तो आपको भी उसकी तैयारी अच्छे से करनी है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अब मैंने थोड़े पेडागॉजी के क्वेश्चन भी ले आए, क्योंकि बहुत सारे आप लोगों की क्वेरीज आ रही हैं कि अलग-अलग सब्जेक्ट का सर हर कोई अपनी अपनी सब्जेक्ट की चाहता है। तो नेक्स्ट वीडियो में ट्राई करूँगा कि कंप्यूटर से रिलेटेड किस तरह के प्रश्न आते हैं उनको आपके सामने लेकर आऊँगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.